नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम UPSSSC PET 2021 के लिए हम भारतीय संविधान का जो क्रैश कोर्स स्टार्ट किए हुए हैं उसका पार्ट सिक्स जो है आज हम कंप्लीट करेंगे। पार्ट सिक्स में हमने स्टार्ट किया था संसद को पढ़ना। संसद का जो पार्ट वन था हमने कंप्लीट करा दिया था तथा पार्ट वन में हमने राज्यसभा से जुड़े जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते थे उन सभी को हमने डिस्कस किया था। तथा आज हमारा संसद का पार्ट टू यह होगा तथा पार्ट टू में आज हम पढ़ेंगे लोकसभा के बारे में। तो लोकसभा के बारे में जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं उन सभी को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे कुछ बेसिक जानकारी जो आपके दिमाग में होनी चाहिए लोकसभा से रिलेटेड, सबसे पहले आइए उसको हम डिस्कस कर लें। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा भारतीय संविधान का एक आर्टिकल है, आर्टिकल 81। आप याद रखिएगा हमारे भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद है इक्यासी, इसके अंतर्गत जो है लोकसभा के गठन का प्रावधान किया गया है। तो इसे आप याद रखिएगा हमारे भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद है अनुच्छेद इक्यासी, इस अनुच्छेद के बारे में आपको याद रखना है। इसके अंतर्गत जो है लोकसभा के गठन का प्रावधान किया गया है। इसके सदस्य जनता द्वारा, आप याद रखिएगा जो लोकसभा के सदस्य होते हैं जनता द्वारा प्रादेशिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के द्वारा एकल सदस्य निर्वाचित क्षेत्र में प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा जो लोकसभा के मेंबर्स होते हैं, जो लोकसभा के सदस्य होते हैं, उनका जो चुनाव होता है वह डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू होता है। तो इसे आप याद रखिएगा। वही अगर हम इसके मेंबर की सीमा की मतलब संख्या की बात करें तो लोकसभा सदस्यों के जो संख्या होती है मैक्सिमम वो हो सकती है पाँच सौ बावन। तो आप याद देखिएगा मैक्सिमम संख्या की अगर हम बात करें लोकसभा के सदस्यों की वो हो सकती है पाँच सौ बावन। इस पाँच सौ बावन सदस्यों में से आप याद देखिएगा पाँच सौ तीस जो सदस्य होते हैं आपको मिलेंगे राज्यों से, इसमें से बीस सदस्य आपको मिलेंगे केंद्र शासित प्रदेश से, वहीं बाकी के जो दो सदस्य हैं आपको मिलेंगे एंग्लो इंडियन समुदाय से। यानी कि जो मैक्सिमम संख्या हो सकती है लोकसभा सदस्यों की वो हो सकती है पाँच सौ बावन। तो इसे आप याद रखिएगा। वही अगर हम प्रेजेंट प्रेजेंट की बात करें, वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है तो 545। तो वर्तमान को आपको याद रखना है, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की जो संख्या वह है 545, जिसमें से 530 सदस्य आपको मिलेंगे कहाँ से, तो राज्यों से। उसके बाद आपको 13 सदस्य मिलेंगे और राज संघ राज्य क्षेत्रों से, तथा बाकी के जो दो सदस्य आपको मिलेंगे एंग्लो इंडियन समुदाय से। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा ये जो दो सदस्य होते हैं इनको कौन नामित करता है, तो हमारे जो प्रेसिडेंट होते हैं, हमारे जो राष्ट्रपति होते हैं, इनके द्वारा दो एंग्लो इंडियन समुदाय के व्यक्तियों को नामित किया जाता है लोकसभा में। तो इसे आपको याद रखना है।
इसके बाद अगला फैक्ट क्या है, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो लोकसभा होती है, जो हमारे मंत्री परिषद होती है, जो मेंबर आप होते हैं याद रखिएगा, जो मंत्री परिषद होती है वह सीधे तौर पे लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो फैक्ट आपको याद रखना है, जो मंत्री परिषद होती है वह सीधे तौर पर लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद लोकसभा चुनाव को यहाँ पे भारत में first past the voting system कहा जाता है, जिसे आप याद रखिएगा। लोकसभा चुनाव को first past the voting system यानी कि सर्वाधिक मत द्वारा व्यक्ति की विजय कहा जाता है, इसे भी आप याद रखिएगा। तथा इसकी जो लोकसभा मेंबर की जो न्यूनतम एज लिमिट रखी गई वह रखी गई ट्वेंटी फाइव ईयर, यानी कि अगर आपको लोकसभा सदस्य बनना है तो आपकी जो मिनिमम एज लिमिट होनी चाहिए वो होनी चाहिए पच्चीस वर्ष, इसे आप याद रखिएगा। वहीं लोकसभा की अवधि की अगर हम बात करें तो लोकसभा का जो अवधि होती है वह रखी गई है पाँच वर्ष, यानी कि जो लोकसभा होती है वह पाँच वर्ष तक कार्य करती है तथा आपातकाल के दौरान जो इसकी अवधि होती है वह एक वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है, जिसे आप याद रखिएगा। लोकसभा की जो अवधि होती है वह आपातकाल के दौरान एक वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है। तो ये बेसिक फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद आप याद रखिएगा, मान लीजिए जो लोकसभा सदस्य होते हैं उनकी जो पद उनकी जो पद होता है उनका जो पद होता है वो किस प्रकार से खाली हो सकता है, किस प्रकार से रिक्त हो सकता है। तो कुछ बेसिक कंडीशन है जिस कंडीशन के जरिए जो है लोकसभा सदस्यों का जो पद होता है वह खाली हो सकता है। तो आप याद देखिएगा, पहला यहाँ पे और पॉइंट क्या है, मान लीजिए कोई मेंबर है, कोई व्यक्ति है, संसद के दोनों सदनों में चुन लिया जाता है तो उसे दस दिन के भीतर यह बताना होगा कि उसे किस सदन में रहना है। सूचना न देने पर राज्यसभा की जो उसकी सीट है वह समाप्त हो जाती है, पहली कंडीशन है। इसके बाद दूसरी कंडीशन की अगर हम बात करें, अगर किसी सदन का सदस्य दूसरे सदन का भी सदस्य चुन लिया जाता है तो पहले वाले सदन में जो उसका पद होता है वह रिक्त हो जाता है, यह दूसरी कंडीशन है। इसके बाद तीसरी कंडीशन क्या है, अगर कोई व्यक्ति एक ही सदन में दो सीटें पर चुन लिया जाता है, आप यहाँ देखिएगा, मान लीजिए कोई मेंबर है, एक ही सदन में दो सीटों पर चुन लिया जाता है तो उसे स्वेच्छा से किसी एक सीट को खाली करने का अधिकार है, अन्यथा उसकी जो दोनों सीटें हैं वह रिक्त हो जाएंगी। तो ये कुछ कंडीशन आपको याद रखनी है। इस कंडीशन के आधार पर जो लोकसभा मेंबर का पद होता है वह रिक्त हो सकता है। इसके बाद कुछ अन्य कंडीशन भी हैं, आप देख लीजिए यहाँ पे। यहाँ पे पद त्याग के द्वारा भी जो लोकसभा के मेंबर होते हैं वे अपना क्या है सीट यहाँ पे खाली कर सकते हैं। यहाँ पे याद यहाँ पे देख लीजिए, पद त्याग कोई सदस्य यथास्थिति राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष को संबोधित त्याग पत्र द्वारा अपना स्थान त्याग सकता है। तो इसे आप याद रखिएगा, कोई भी मेंबर चाहे वह राज्यसभा का हो चाहे वह लोकसभा का हो, वह अपना जो त्याग पत्र है अपने सदन के अधिकारी को देकर जो अपना स्थान है वह त्याग सकता है। तो इसे आप याद रखिएगा। और एक और कंडीशन है अनुपस्थिति की। आप याद रखिएगा, कोई मेंबर है मान लीजिए लोकसभा का या राज्यसभा का, वह सदन की अनुमति के बिना अगर 60 दिनों की अवधि से अधिक समय के लिए सदन की सभी बैठकों में अनुपस्थित रहता है तो जो होता है सदन में उसका जो पद है वह रिक्त घोषित हो सकता है। तो इसे आप याद देखिएगा, मान लीजिए कोई मेंबर है, चाहे वह लोकसभा का हो चाहे वह राज्यसभा का हो, वह बिना अनुमति लिए अगर 60 दिन की अवधि से अधिक समय के लिए सदन की सभी बैठकों में अनुपस्थित रहता है तो सदन में उसका जो पद होता है वह रिक्त घोषित हो सकता है। तो ये बेसिक कंडीशन आपको याद रखनी है, जिसके आधार पर लोकसभा के मेंबर्स या राज्यसभा के मेंबर का जो पद है वह खाली हो सकता है। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। अब हम देखेंगे लोकसभा के जो पदाधिकारी इंपॉर्टेंट होते हैं वे कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, और लोकसभा के इंपॉर्टेंट पदाधिकारी में सबसे पहले आते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। तो आप याद देखिएगा अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा अपने सदस्यों में से एक को अध्यक्ष और एक को उपाध्यक्ष निर्वाचित करती है। तो इसे आप याद देखिएगा। तो आर्टिकल जो 93, आर्टिकल जो तिरानवे, इसके अनुसार जो है लोकसभा अपने सदस्यों में से ही एक को अध्यक्ष और एक को उपाध्यक्ष घोषित निर्वाचित करती है। इसके बाद आप याद देखिएगा जो लोकसभा स्पीकर का मेन कार्य क्या होता है, धन विधेयक के मामले में जो आप याद देखिएगा जो धन विधेयक होता है यह निश्चित करना यह धन विधेयक है या नहीं, यह किसका कार्य होता है, तो लोकसभा अध्यक्ष का होता है। जिसे आप याद देखिएगा जो लोकसभा अध्यक्ष होता है इसी के द्वारा निर्धारित किया जाता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, यह कई बार एग्जाम में पूछा गया। इसके बाद दोनों सदनों के पीठासीन अधिकारियों का यह दायित्व है कि सदन की कार्यवाही संचालित करने के पूर्व आवश्यक न्यूनतम सदस्य संख्या या कोरम जो होता है उसको सुनिश्चित करें। तो इसे आप याद देखिएगा, मान लीजिए लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष हो गया और राज्यसभा में आपका सभापति हो गए, तो दोनों सदनों के जो पीठासीन अधिकारी होते हैं उनका यह दायित्व होता है कि सदन की कार्यवाही को शुरू करने से पहले जो है उनको न्यूनतम सदस्य संख्या या कोरम संख्या को सुनिश्चित करना होता है। तो इसे आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद आप याद रखिएगा अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट आप याद रखिएगा जो लोकसभा स्पीकर होता है उसके द्वारा जो है किसी प्रस्ताव के पक्ष में और विपक्ष में जो है प्रमुखता प्रथम वोट नहीं दिया जाता है, परंतु मान लीजिए मत जो होता है अगर वो बराबर हो जाता है तो मत के बराबर होने की दशा में जो है वह निर्णायक मत देता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष अपना जो त्याग पत्र होता है वह सीधे लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के कुल सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित प्रस्ताव से हटाया जा सकता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद अगला पॉइंट क्या है, दसवीं अनुसूची अर्थात दल बदल विरोधी कानून के तहत लोकसभा के किसी सदस्य के संबंध में दल बदल संबंधी शिकायत मिलने पर उसकी निहलता के प्रश्न पर फैसला लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। तो इतनी सारी पावर होती है लोकसभा अध्यक्ष के पास, जिनके बारे में आपको याद रखना है। तथा यहाँ पे हमारा जो टॉपिक आज का था लोकसभा अध्यक्ष का, यह समाप्त होता है। तथा हमने जो संसद का टॉपिक स्टार्ट किया हुआ था उसमें जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बन सकते थे उसको हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो आज से जो हमारा संसद का टॉपिक है यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। कल हम पढ़ेंगे किसके बारे में, तो कल हम पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट के बारे में, जो कि आपका सिलेबस जारी किया गया था पीईटी का, उसमें क्लियर क्लियरली मेंशन है कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट हो सकते हैं वे आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बनेंगे कल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से रिलेटेड, उनको हम कल के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.